अब यह काफी काफी इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं और मैं फिर से बताऊंगा कि आपको बोलूंगा कि यह की पॉइंट जरूर से खुद भी कंसेप्ट्वली प्रूफ कर लेना राइट मैं डिरेक्ल यह पॉइंट्स आपको बता रहा हूं देखें यहां पे कि एफ प इस लाइन के ऊपर दो दफ़े स्म हाइठ पर रहता ही यहां पर भी एच और हांप भी t1 माल लिया जाए कि यह जो हाइठ एच है point of projection से x1 पे है यह वाला height edge point of projection से x2 पे है एक बात दूसरी बात इस height edge को reach करने में particle को यहां से यहां तक time t1 लगा और दूसरी दफा particle जो height edge reach करा है यहां से यहां तक जाने में इसको time t2 लगा तो अब क्या-क्या बात है देखे पहली बात इन दोनों का sum x1 and x2 का sum जो होगा हम 2 square sin 2 theta by g बहुत ही important point है दूसरी बात time of flight का जो sum होगा that means इन दोनों time का sum जोगा t1 और t2 का t1 t2 क्या है जब पहली बार particle यहां से यहां तक जा रहा है तब time t1 है जब दूसरी दफा यहां पर तक reach किया तो initial से time t2 है तो t1 प्लस t2 की value होगी that will be 2u sin theta by g होगी जो की total time of flight के equal ह बहुत-बहुत important key point है और इस h की value t1 और t2 के term में जो होती है h equal to half g t1 into t2 होती है तो यह points भी आप दिमाग में राखना बहुत-बहुत important है मैं बार-बार यह कहूंग आपको कि सारे key points खुद भी सोच लेना, derive कर लेना ताकि आप physics के point of view से अपने आपको conceptually strong कर सकें अपने आप इन चीज़ों को समझ सकें अब फिर उसे याद रखेंगे तो काफी असान रहे जाओ अब हम लोग यहां पर next key point के पर बात करने जा रहे हैं और देखते हैं यह key point क्या है इसमें क्या हुआ है कि यह particle को speed u से at an angle of theta with the horizontal fake दिया गया है अब हमारे को यह बताना होता है कि क इतने time के बाद after what time the velocity of the particle will become perpendicular to the initial velocity of projection तो यह initial velocity of projection है और जब यह moment ऐसा आएगा तब उस case में जो velocity होगी वह इस direction हो जाएगी और यह velocity का जो direction है यह initial velocity के perpendicular हो गई है तो यह जो time आता है that will come out u by g sin theta और इस moment पे जो particle की speed होती है that will be equal to u core theta तो यह result भी आप धियान में रखना और जरूर से इस result को भी खुद work out कर लेना कि यह result कैसे आया है ताकि आपको पूरा समझ हो सके result का असाथ मिसका आप directly कई जगा पे जहां पे जरूरत पड़ेगी वहाँ पे आप apply भी कर सकते हैं तो इस तरीके से कई सारी key points अब यहां पर next key point के पर बात करते हैं देखते हैं कि पॉइंट क्या है यहां पर एक particle है जिसको speed u से at an angle of theta with the horizontal फेका गया है और यह particle इस तरह से फेका गया है जिससे कि यह जो triangle आप देख रहे है ना O A B इसको इस triangle का जो vertex है उसको just touch कर रहा है that means यहां पर touch कर रहा है फिर A पे और फिर B पे मालने आजाए यह triangle जो है जो यह वाली side O A horizontal के साथ angle alpha बना रही है side A B इस horizontal line के साथ angle beta बना रही है तो theta alpha and beta के बीच में relation proof किया जाता है जो कि आप खुद भी प्रूफ करना और result को धियान में रखना tan theta will be called tan alpha plus tan beta तो यह भी result एक important result में होता है जो कि आप कई problem में हो सकता है इसका use हो जाए तो इसको धियान में रखना मैं कई बार आपको बोल चुका हूँ जितने भी key results मैं बताया हूँ key points बताया हूँ उन सारे points को directly यूही याद नहीं कर लेना बलकि इनको conceptually पहले समझ लेना कि यह key points का मतलब क्या और कैसे आया है अब फिर इसके बाद इनके results को आप धियान में रखेंगे तो ज्यादा better होएगा तो यह सारे key points हैं अब तक के आगे और भी कई key points हैं जिसके पर मैं बात करू झाल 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 झाल